नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि Elprol Excel टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है Elprol Excel टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और Elprol Excel टैबलेट की वज़र से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे की Elprol Excel टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Elprol Excel एक brand name है Elprol Excel टैबलेट के अंदर salt composition metoprolol होता है Elprol Excel टैबलेट 25 mg व 50 mg की strength में available है Elprol Excel टैबलेट एक beta blocker drug class की दवा है Beta blocker दवाईया दिल की धड़कन को धीमा करती है और शरीर में blood vessels को relax करके blood के circulation को बढ़ावा देती है और blood pressure को कम करती है Elprol Excel टैबलेट का उप्योग hypertension होने पर यानि blood pressure अधिक होने पर माइग्रेन के सिरदर्द को रोकने के लिए और एंजाइना को रोकने के लिए भी Elprol Excel टैबलेट का उप्योग किया जाता है एंजाइना होने पर रिदय तक blood का circulation कम हो जाता है जिसकी वजह से छाती में दर्द होने लग जाता है जिन व्यक्तियों को दिल का दोरा पढ़ चुका है उन व्यक्तियों में दोबारा दिल का दोरा पढ़ने के जोखिम को कम करने के लिए भी Dr. Elprol Excel टैबलेट को लेने की सला दे सकते है इसके अलावा दिल की धड़कन अनियमित होने पर भी Elprol XL Tablet का उप्योग किया जाता है Elprol XL Tablet Blood Pressure को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने के जोखिम को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक Blood Pressure अधिक रहने की वज़ा से Kidney Failure, Heart Failure, दिल का दौरा पढ़ने का और लगवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है इसके अलावा लंबे समय तक Blood Pressure अधिक रहने की वज़ा से आखों की Blood Vessel भी Damage हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ती का Blood Pressure 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ती का Blood Pressure उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का Blood Pressure ज्यादा है Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Elprol XL Tablet की वज़़ से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Elprol XL Tablet की वज़़ से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे हाथों व पैरों का ठंडा होना, शरीर में ठकान व कमजोरी होना, सिर्चक्राना, वजन का बढ़ना, सास फूलना, सिर्दर्ध होना, पेट में दर्ध होना, दिल की धरकन का धीमा होना, नींद ना आना और डिप्रेशन होना आदी Side Effects Elprol XL Tablet की वज़़ से हो सकते हैं लंबे समय तक Elprol XL Tablet को लेने से पुरुषों में Erectile Disfunction भी हो सकता है, Erectile Disfunction यानी पुरुषों का सेक्स के लिए तयार न हो पाना, अब हम डिसकस करेंगे की Elprol XL Tablet को कैसे लेना recommended होता है, Elprol XL Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Elprol XL 25 MG Tablet या Elprol XL 50 MG Tablet को दिन में एक ही बार लेने की सला देते हैं, Elprol XL Tablet को हर रोज एक निर्धारिच समय पर लेना recommended होता है, Elprol XL Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गं भीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है, इसलिए आपको Elprol XL Tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि Elprol XL Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा कम होने पर, लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर, अस्थमा होने पर, दिल की धड़कन बहुत कम होने पर और गंभीर हार्ट फेलियर होने पर, आधी कंडीशन्स में Elprol XL Tablet को लेना रिक्मेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Elprol XL Tablet को नहीं लेना चाहिए, ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको Elprol XL Tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए और घीव ज्यादा ओयली भोजन को खाने से बचना चाहिए। Elprol XL Tablet के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए। और Elprol XL Tablet को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए। और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए। जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है। क्योंकि Elprol XL Tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों की मानसिक सतरकता प्रभावित हो सकती है। Elprol XL Tablet को डॉक्तर की सला के बिना लेना बंद नहीं करना चाहिए। क्योंकि डॉक्तर की सलाह के बिना एलप्रोल एकसल टैबलेट को बंद करने से दिल से समबंधित समस्याए गंभीर होने का या दिल का दौरा पढ़ने का जोखिम अधिक हो जाता है। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं के लिए एलप्रोल एकसल टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। एकसल टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका एलप्रोल एकसल टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल।